विदर्थी मेत्रों बेजिक एंजिनेरिंग ड्रोइंग मां हवे आपने MCQ सीरीज शरू करी रहा छिए तो MCQ सीरीज ना पेला वीडियो मां अपने ड्रोइंग इंश्रूमेंट्स जेवा के ड्रोइंग बोर्ड, ड्रोइंग शीट, पैंसिल्स आने बीजा गणा बदा इंश्रूमेंट्स जे आपने वापर यह छिए एव instruments ने लगता, एमना प्रकारों ने लगता MCQ केवा केवा पुछाए शके, एव प्रान scale, dimensioning, types of line, types of arrowhead, एव दाज topic ने आपने MCQ ना पेला वीडियो मा cover करवा जही रहा छिए, तो आब दा topics माथी केवा केवा MCQ आवी शके, अने एमनों लगतो थोड़ो theory पार्ट आपने बनता जही शूँ, तो हूँ मैं उर कोलोडिया, सोफ्टेक यूटूब चैनल मा आपनों स्वागत करूँ छू, तो चालो शीखिये मित्रो आ वीडियो गमे तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, अने नवा वीडियो ना नोटिफिकेशन माटे बेल आइकन जरूर थी दबाओ तो विद्यर्थी मित्रो आ वीडियो माँ आपने केटलाक MCQs जोवाना छिए के केवा-केवा MCQ पुछाई शके अने यना अंसर केवी रिते आपने लखवाना छे, केवी रिते विचारवाना छे, तो सवथी पेला आपने पेलो MCQ नोट लेए रहा छे, यूज ओफ वापरों छो तमें, येना उपयोग विशे MCQ पुछाई शके, तो आपने केटलाके या उदाहरनों जोईए, सवथी पेला आपने पुछाई शके, के वीच इंस्ट्रूमेंट इस यूज टू ड्रो अ सरकल, सरकल बनावा माटे कईू इंस्ट्रूमेंट वपराए छे, तो अलग-अलग रेडियस ना सरकल नाथी बनावा माटे कारीशू, फ्री फोर्म लाइन बनावा माटे या उपयोग थतो होई छे, अने सेट स्क्वेर केटलाके फिक्स एंगल बनावा माटे आपने वापरिये छे, तो करेक्ट अंसर इस बी सरकल मास्टर, बीजो क्वेस्चन जो ये, तो बीजो क्वेस्चन कहीं कावो छे, अ मिनी ड्राफ्टर डजन्ट सव परपज ओफ, एडले के मिनी ड्राफ्टर या नीचे जे चार ओप्शन आए पाछे, ए चार माथी कया इंस्ट्रूमेंट तरीके आपने नथीव आपरी शक्ता, ए आपने शोध्वनों चे कोनों परपज सव नथी करतू मिनी ड्राफ्टर, तो मिनी ड्राफ्टर स्केल नों परपज सव करे चे, एना दवरा सी धील लाइन आपने बनाई शक्ये चे, एडले स्केल नों परपज सव करे चे, प्रोट्रेक्टर एडले के कोन मापक, एना थी खुनों मापी शकाई चे आनो खूणो बनावी पन शकाया छे, एचलवे के मीनी ड्राफ्टर नों उपियोग प्रोटरेक्ट तरिकका आपण करी शक्ये छीये, त्यार पाछी कमपा से परिकर तरिकके आपण to fix drawing sheet on drawing board drawing board उपर drawing sheet लगावा माटे नीचना माथी कई वस्तुनों उपयोग थतो नथी चार ओप्षन छे drawing pin तो drawing pin द्वारा आपने लगावी शक्ये adhesive tape एना द्वारा पन लगावी शक्ये clips द्वारा पन लगावी शक्ये जनरल या आपने clip search वापर ये ची है और चोथो उप्षन छे thread तो thread द्वारा drawing sheet लगावा मावे तो ये move थे जसे सरकी जसे एटला माटे आपने thread वापर वानों नथी So correct answer is D Next question is A French curve is used to draw French curve should draw करवा माटे उपयोग थाई छे तो के circle नहीं French curve नो उपयोग आपने smooth free-form curve बनावा माटे करिये छे तो B is correct answer A C V बिधा घणा बदा instruments छे जना उपयोग आपने पूछी शकाए तो typical केटला को दारण होईया में आए पाचे त्यार पाचे हवे drawing sheets ने लगता केटला के MCQ जोईये तो पहलो question छे the length to width ratio of a trim drawing sheet in engineering is कोई पन trim drawing sheet नो length to width एदले के लंबाय आने पोड़ाय नो गुणोत्तर केटलो होई ए आपने लखवानू छे तो आपने जानिये छे के गुणोत्तर होई B root 2 is to 1 जो तुमने ना खबर होई तो आपने जे कोई पन trim sheet नो dimension आपने याद होई एमा लंबाय भागया पोड़ाय करीशू एल्ले के length divided by width करीशू तो 1.414 जे ओ अंसर आवशे जे रूट 2 ना एकवल टू होई थी आपने कई शेकिए के आ गुणोतर root 2 is to 1 छे एना पसी नो question आवो पन पूछाय शेके के the size of A2 sheet is A2 sheet नी size केटली होई तो आमा थी आपने पसंद करवानी छे आपने याद राखे लिया शे साचो जवाब छे D 420 by 540 mm question आपन पूछाय शेके the designation of sheet size 594 by 841 mm तो आटली size नी sheet नो designation शूँ छे तो आमा थी आपने साचो जवाब शोधवानों छे साचो जवाब छे A1 sheet तो sheet ना dimension नो detail अभियास करवा माटे आपनी चेनल पर एक video ओल्रेडी छेज ए तमने मली जाशे टूक मा आपने एमनी थियरी जोईव एतो width to length ratio 1 is to root 2 छे अने length to width पूचे तो एना थी उल्टो करवानू छे यह एक sheet छे अने जनरली आपने A0 sheet नी width याद राखेली ओए चे 841 mm length शोधवा माटे एनने 1.414 वडे गुणवानू छे एतले आपने length मली जासे sizes आपने याद राखिये छे साइज माटे आ टेबल आपने याद राखेलू छे जेमाँ पेल्ला ब्याकड आपने याद राखवाना छे 841,1192 14-15 पल आपने जानियें छे कि sheet नी size के वी रिते आवे छे जो A0 नी 8 दी करिये तो A1 sheet मले छे A0 नी 8 दी करता जिये तो A1 एमना dimension आपने मलता जाई छे तो अइया आपने जो ये dimension तो length ये लखेली छे width ये लखेली छे next size माटे length ना 18 width तरीक लखवाना छे अने ये width सती ये अवे 9 size अने length थाई जाई छे तो आने ये ट्रांसपर करवानों 18 ये लखवाना छे यह ट्रिम्ड औन अंट्रिम्ड बनने प्रकार नी साइज नू लिस्ट आपेलू छे जहनो तमें फोटोग्राफ अथवा स्क्रिंशोट लाई शेको छो यह जरीते ड्रोइंग बोर्ड नी साइज पन इन्या बताविली छे तो यह मासी पन तमने MCQ पुछी शकाई छे एटले यह पन याद राखी लेशो अवे पेंसिल ना प्रकार विशे ना MCQ जोईए तो पहलो MCQ छे वीच ओब दे फोलोईंग इस नोट टाइप अप पेंसिल नीचे ना मासी कयो पेंसिल नो प्रकार नथी तो HB yes पेंसिल नो प्रकार छे A3 एतो ड्रोइंग शीट नो प्रकार छे एटले यह साच जवाब छे अईया जनरली आपन भूल F मा करता हुए छे पन F ए पेंसिल नो प्रकार छे ए आपने जाणिये छी ए एटले यह याद राखी लेवानु छे त्यार पाची बीजो क्वेश्चन छे Which of the following is softest pencil? अईया एक लिस्ट आपेलू छे अन्य ए लिस्ट मा साथी soft pencil का ये छे तो soft pencil माटे B नी value जेटली वदारे एटली pencil वदारे soft अन्य H नी value जेटली वदारे एटली pencil वदारे hard तो अन्य 2B एए सवती soft होवा नी तो correct answer is 2B Which is the application of medium grade pencil? medium grade pencil नो उप्योग शूँ छे तो construction line on technical drawing तो एना माटे hard pencil वापर ये छे आपने for general technical drawing येस, general technical drawing एटले के dimension line, projection line, arrowhead बनावाना तो आब धू general technical drawing माव से तो एना माटे आपने जन्रली medium grade pencil वापर ये छे आईया pencil ना केटला grade आपेला छे जह माँ hard grade construction line माटे medium grade general technical drawing माटे आने soft grade artwork माटे उप्योग माँ लेवा माँ आवे छे आईया तमे जोई शको छो का 8B 6A सवती soft pencil छे आने आ दिशा माँ जैशू तो hardness वत्ती जाई छे एना उपर जैशू तो एच दिशा माँ hardness वत्ती वत्ती जसे आने छेले 10H ए सवती hard था से आपना यहाना list माँ drawing angles विशे एकाद बे सवाल जोई ए पहलो question ए छे कि which angle cannot be drawn using T square and set squares only तो T square आने set square नो उप्योग करी ने कयो angle draw नथी करी शेका तो नीचे list आए पूछे 75, 30, 125, 135 तो आपने जानी चेए कि जे angle ने पंदर वडे निशेश न भागी शेकाए एवा angle set square ने T square नो उप्योग करी ने ना बनाय शेका यहना माटे आपने protractor एटले के कोण मापक ने जरू पडशे तो 125 ने आपने पंदर वडे नथी भागी शेकता तमने कोई पन बिजा एंगल्स पन पूछी शेके तो 0, 15, 30, 50, 40, 15 ना इंटरवल पर 15 वडे जेने भागी शेका एवा angle आपने T square, set square नी मदधी बनाय वी शेकेए चे एटलो आपने याद राखे लेई शू त्यार पछेनों क्वेश्चन चे वीच एंगल केननोट बी ट्राइसेक्टेड युजिंग कमपास कमपास ने उप्योग करी ने कया एंगल ना त्रण सर्खा भाग आपने नसी करी शकता तो चार ओप्शन चे नेवू, एक्सोएसी, साइट ने एक्सोपांतरिस तो जे एंगल ने आपने 45 वडे नीशेश नो भागी शेके येवाने ट्राइसेक्ट नसी करी शकता एटले साइट ए आपनो जवाब थाशे 45 नेवू, एक्सोएसी एक्सोपांतरिस आप दा एंगल ने आए रहे ते पुछाई शके Choose the reduce scale from the following नीचे केटलाख scale आपेला छे reduce scale कयो छे तो scale ना त्रण प्रकार आपने जाणिये छी है, जेमाँ पेलो छे फूल स्केल छे, बीजो छे एंलार्ज छे, त्रीजो छे ये reduce छे, आनने चोथो पन एंलार्ज छे D option माँ बनने आकडा वो बीजा आकडा करता मोटा छे ये सरखा प्रकार नोज रेशियो छे एटले आपने एटलो ख्यालावी जाए के अहिया answer B and D न आवी शके, एटले C answer लक्षी शेको तमें ये रिते पना अनुमान करी शेको So next question is When the drawing are drawn smaller than actual size of the object then scale is known as जारे actual object करता drawing नानू बनावा मावे त्यारे scale ने क्यो scale क्यावा मावे छे तो क्याने reduce scale क्यावा मावे छे करन के नी size reduce करवा मावी छे, what is the ratio of length in drawing to actual length of the object called as, drawing मानी length अने actual object मा ए element नी length ये बनने length नो ratio लेवा मावे तो ए ratio ने शू क्यावा मावे छे तो आपने जानिये छे ए ratio ने representative fraction RF क्यावा मावे छे पछीनो question छे, the size of the drawing drone to scale 2 is to 1 will be blank the actual size, 2 is to 1 ratio अथवा, ए scale मा कोई drawing जो बनावा मावा हूँ होई तो actual object नी size करता drawing मा draw करेल object नी size के भी हशे option मात अमने पुछ same age बनने सरकी है शे, twice एटले के actual object करता drawing नी size बमणी है शे, double है half of एटले के 80 है के एक पंड नहीं, तो साचो जवाब छे twice बमणी है शे, कैमके 2 is to 1 ratio, एमा 2a drawing नी size बतावे छे, 1a actual size बतावे छे, so scale वी शे आपने ओल्डेडी जानिया ची केटली कवस्तू, representative fraction एटले के length in drawing divided by actual length एने आपने representative fraction कईये छी, scale नो उप्योग आपने बहु मोटा object ने अथवा तो एकदम नाना object ने कागळ पर जरे उतारो होई, तेर मोटा object ने मोटो करी ने बतावी पड़तो होई छे एवा case माँ आपने scale नो उप्योग करता होई छे, आईया केटला recommended scale तमने बतायावा छे, जैमा reducing scale मा 1 is to 2, 1 is to 5, 1 is to 10 एने नीचे 1 is to 20 200, 2000 एनलर scale माँ आगळ नो मोटो और पछी नो आगळो आईया तमने केटलाक उधारण आपेला छे, अने full scale मा 1 is to 1 एका जाव छे, जैमा object नी size चे, at least size नो आपने drawing बनावी छे arrowhead वीशे केटलाक question जो ये तो सवती पहलो question छे the ratio of length to width of an arrowhead is तो आपने क्याल छे c 3 is to 1, length करता width 3 जापाग नी होई छे वीजो question छे which is type of an arrowhead, नीचे ना मथी कई arrowhead नो प्रकार छे, open arrowhead close arrowhead, close length fill arrowhead, तो उपनना बद्धत प्रकार साचा छे, एकले आपने D all of the above option आपने mark करेशू त्यार पछेनो question छे if length of an arrowhead is 15 mm then its width should be, तो आपने आगल जोई के length width करता width 30 भागनी होई छे, एकले साचो जवाब थाचे 5 mm अगर type of line ने लगता केटला question जोई लिए तो आप्रकार ना MCQ पुछाई शके continuous thin line is used to draw continuous thin line should draw माटे उप्योग थाई छे, तो visible outline ना, visible outline माटे आपने thick line वापर है छे hidden outline माटे आपने chain line वापर है छे, अने dimension line माटे आपने continuous thin line वापर है छे, एटले साचो जवाब थाई, आना थी वीरूज आवो question पुछाई शके, continuous thin line is not used to draw, नीचे नमाथी कई वस्तो draw करवा माटे नथी वापरादू extension line, yes, एना थी draw थाई, projection line पड़े ना थी थाई, visible outline, thick line थी थाई, एटले साचो जवाब थे visible outlines त्यार पाछे नो question चे dash line is used to draw dash line नो उप्योग तो आपने hidden line बनाव माटे थाई छे, साचो जवाब चे B, अहिया line ना प्रकार आने application आपेली थे, line ना प्रकार विशे नो वीडियो पन तमे चेनल पर जोई शेको चो अने अहिया आप रकार पंद में आ रहे थे अनो screenshot लेने याद राखी शेको चो टाइटल ब्लोक ने लगता किटला question जोई है तो आप रकार ना question पुछाई शेक है कि the size of title block recommended by BIS is तो साचो जवाब छे B 185 by 5 mm 185 mm by 65 mm which information is not written in title block title block मानी चेमा थी कई information आपने लगता ना थी तो name of drawing लग्ये चिये name of student और company तो आपने student नू नाम लग्ये चिये company नू नू नाम अथवा firm नू नू नाम लखेलो शे sheet number लखे चिये पना type of pencil used कई pencil तमे वाप री चे ये लगता न थी ये ले डी ये साचो जवाब चे generally title block is drawn in title block क्या draw करो मा आवे चे middle of the drawing न वच्चे ना, top left, upper left side ना, bottom right hand side corner, yes, आपने bottom right hand side corner पर title block बना विये चे, so correct answer is C, D लख्यू चे anywhere in the drawing तो ये पना साचो जवाब न थी, margin kept on left side of drawing sheet is drawing sheet नी left side पर केटलो margin राखवा हमावे चे, तो 10 mm, 20 mm, 30 mm, 40 mm, तो 40 mm ये साचो जवाब चे, left side आपने 40 mm margin राखिये चे अहिया में figure माँ बतावे लुचे जमा, A1 size नी sheet ना dimension चे, trim size untrim size बनने dimension बतावा चे, अहिया title block नू location तमें जोई शकाओ चो, right side bottom पर चे, left side पर margin अहिया तमने बतावी रही चे 40 mm, अने बाके नी 3 side पर margin 10, 10, 10 10 mm तमें जोई शकाओ चो अहिया lettering विशे ना केटला mcqs जोई ये, तो पेलो mcq छे the size of lettering is specified by lettering नी size शेना दवारा specify करवामा आवे चे option चे, height of letter, width of letter thickness of letter, all of the above, तो आपने जाणे चे height दवारा specify थाई चे, एटले आपने याद राक्षू, which is not ये साचो जवाब थाचे, the angle used for inclined lettering is inclined lettering मटे काई हो angle वापर हो मावे चे, तो साचो जवाब चे 75, अगर dimensioning ने लगता केटला question जोई लिए, तो सवती पेलो question चे, in unidirectional system of dimensioning dimension are placed, unidirectional system मा, dimension क्या लखवा मावे चे, तो options तमें जोई शकाओ चो, perpendicular to dimension line, ना perpendicular तो आपने align method मावा पर ये चे, unidirectional माँ एकद दिशा माँ आपने dimension लखिये चे, एटले हमेशा ये dimension line ने perpendicular हो ये वू जरूरी ना थी तो A option नहीं आवे B option माँ, so that they can be read from bottom edge, नीचे वहां चीशे काई ये रिती है, तो के yes B is the correct answer next question जो ये, dimensions are given from a common baseline in, ये नीचे option आए पाछे, dimensioning प्रकार मा, कया प्रकार मा common baseline थी बजय dimension आपिये चिये, तो continuous dimensioning आणे chain dimensioning तो बनने एक भी जना परिया ये चिये आपने नथी करता, पन parallel dimensioning मा आपने ये उख करिये छिये ये ये, parallel dimensioning is the correct answer, combined मा आपने chain और parallel नूँ बनने नू combination वापरिये छिये next question is which is not correct practice for dimensioning dimension आपवा माटे नी नीचे नामा थी कई practice साची नथी तो पहली practice छे give complete dimension so that no dimension needs to be assumed मतलब तमे जहरे dimensions आपो छो त्यारे बद्धास dimension पूरे पूरा आपो कि जेथी करी ने कोई dimension assume ना करू पड़े तो आतो साची practice छे एतले ये आपनो अंसर नहीं आवे B option is mutual crossing of dimension lines should be avoided dimension lines एक बीजा साथे cross न था येनू ज्यान राखू जोए तो ये पन एक सारी practice चे तो ये पन आपनो अंसर नहीं आवे option C is an outline should be used for dimensioning so that we have to draw less dimension line लखवा नो कोई मतलब ना थी तो यहां तम्हें घणा बदा MCQs engineering drawing न जे instruments छे यहां बेजिक fundamentals छे एने लगता जोया MCQs जो तमने exam ने द्रश्टी है के तमारा concept develop करवा मा concept clear करवा मा उपयोगी थया होई तो आ वीडियो ना comment मा जरूर थी जणाव जो ते लिए